भारत अकेली ऐसी जगा है, जहांके देवताओं के लिए नाचना जरूरी है। अगर कोई नाच नहीं सकता, तो वो इश्वर नहीं हो सकता। शिवन नट राज है, वो नर्तकों के राजा हैं, और हमारे बाकी सभी देवता नर्तक हैं। ऐसा इसलिए है, क्योंकि स्रिष्टी की घटना सबसे ज्यादा किसी नर्त्य की तरह है। आजकल आधोनिक भौतिक वैज्ञानिक इन शब्दों का इस्तिमाल कर रहे हैं, कि ऐसा लग रहा है चीजे नर्त्य कर रहे हैं। नर्त्य का मतलब है कि उसमें कोई तारकिक तालमेल नहीं दिखता, लेकिन अगर आप करीब से उसे देखें, तो इस पूरी प्रक्रिया में एक बहुत गहन व्यवस्था है। स्रिष्टी के इस नर्त्य ने शाश्वत शांती से खुद अपनी रचना की है। स्रिष्टी के इस आनन्द को प्रस्तुत करने की कोशिश में हम इस आयाम को नटेश या नटराज कहते हैं, जो शिव के सबसे महतवपून रूपों में से एक है। क्योंकि स्रिष्टी एक नृत्य है, इसलिए हमने कहा कि इश्वर एक नर्तक है। इसलिए जब हम शिव को नटराज कहते हैं, तो कहने का मतलब ये नहीं है कि कोई अकेला व्यक्ती नाच रहे, इसलिए उनके आसपास वो घेरा दिखाया जाता है, गोल आकार हमेशा ब्रह्मांड का प्रतीक होता है, क्योंकि किसी भी चीज के गतिशील होने से अस्तित्तों मे जो सबसे कुदरती आकार घटित होता है, वो है एक गोल आकार, कोई भी चीज जो खुद से घटित होती है, उसका आकार गोल होता है, प्रित्वी गोल है, चंद्रमा गोल है, सूरी गोल है, सब कुछ गोल है, क्योंकि गोल आकार का टकराव या रगड सबसे कम होती है, इसल आप नृत्य का अनुभव कर सकते हैं, या आप नृत्य बन सकते हैं, आप बस उसे ध्यान से देखकर उसके सौंदर्य का अनुभव कर सकते हैं, या आप नृत्य कर सकते हैं, लेकिन आप नृत्य को समझना चाहते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, आपके पास बस यही दो तरीके ह अगर आप मृत्य को देखकर उसके सौंदर कानुभव करते हैं तो हम कहेंगे कि आप एक साधक है आपको वैग्यानिक कहा जा सकता है पर फिर भी आप एक साधक है आप जानना चाहते हैं कि वो क्या है इसलिए आप ध्यान दे रहे हैं अगर आप उस पर ध्यान देते हैं, तो आप सादक बन जाते हैं, अगर आप मृत्य बन जाते हैं, तो आप चैतन्य बन जाते हैं, आप योगी बन जाते हैं, आपके पास यही चुनाव है. झाल झाल